Hello all and welcome to Recognition IAS. Geography optional classes में फ़िलहाल हम लोग देख रहे हैं फिजिकल geography और इस फिजिकल geography में फ़िलहाल हम लोग डिस्कस कर रहे हैं Geomorphology का टॉपिक्स। Geomorphology में हम लोगों ने लास्ट क्लास में माउंटेन बिल्डिंग से रिलेटेड जितने भी प्रोसेस है उसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। इस क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Isostasy के बारे में। तो फटाफट शुरू करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक दो बातें, कुछ हिंदी मीडियम के भी स्टूडेंट्स हैं जिन्हें इंग्लिश में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, तो देखिए कंटेंट वाइज आपको हिंदी में रेफ़र करना पड़ेगा, मतलब कि यहाँ पर आपको इंग्लिश में ही चीज़ें रहेंगी। आप कंसेप्ट्स को सीखिए और उसके बाद से आप अपनी बुक से एक बार रीड कर लीजिए, आपको क्लैरिटी आ जाएगी और आपके नोट्स बन जाएंगे। दूसरी बात, जो लोग भी केवल और केवल इसे रेफ़र कर रहे हैं तो आप रेफ़र कर सकते हैं, लेकिन इसके अलावा भी आप एक बार बुक को भी गो थ्रू कर लीजिए, इससे आपको एक कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा और कुछ छोटी-मोटी चीज़ें और भी होती हैं जो कि आपको और भी एक्स्ट्रा मिल जाएंगी। That will be obviously beneficial for you because in the lecture, in a 1 hour lecture, हर चीज़ को कंप्लीट कर पाना this is quite impossible thing, but still we are trying. लेकिन फिर भी एक बार अगर आप गो थ्रू कर लेंगे अपने बुक को तो एक कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा और आप एक क्रॉस चेक भी कर लेंगे। फटाफट लेक्चर को शुरू करते हैं। Let us start, let us complete, let us crack. But before that, these are our contact details and these are available courses on YouTube, जिसके लिए आप टेस्ट सीरीज या फिर स्टडी मटेरियल या फिर एडवांस geography कोर्स के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके और भी डिटेल्स आपको recognitionias@gmail.com पर ईमेल करने पर मिल जाएंगी। सिलेबस वाइज ऑलरेडी हम लोगों ने देख रखा है, जिसमें से मैक्सिमम कंसेप्ट्स हम लोगों ने डिस्कस ही कर लिए हैं। इसमें से हमारा जो Isostasy का चैप्टर है, Isostasy का टॉपिक है, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। इससे पहले कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है, जियोसिंक्लाइन कंप्लीट हो गई है, physical condition of earth's interior complete हो गया है, origin and evolution of earth crust complete है, एंडोजेनेटिक एक्सोजेनेटिक फोर्स कंप्लीट है एंड लैंडफॉर्म डेवलपमेंट कंप्लीट है। इसके अलावा recent views on the mountain building complete है एंड वोल्केनिसिटी भी कंप्लीट हो गया है आपका। फिलहाल में हम लोगों के पास 2 से 3 टॉपिक्स हैं, इनफैक्ट 4 टॉपिक्स हैं। एक टॉपिक आपका जियोमॉर्फ, जियोमैग्नेटिज्म से रिलेटेड है, बाकी geomorphic cycle, erosional surface and slope development और लास्ट में आपका अप्लाइड Geomorphology से रिलेटेड यहाँ पर हमारा टॉपिक बच गया है। तो ये भी 3 से 4 दिनों में आपका ये सारा का सारा कंप्लीट करा दिया जाएगा। फिलहाल हम लोग शुरू करने वाले हैं Isostasy के बारे में।
Isostasy एक टर्म है जो आइसोस्टैसियोस से डिराइव की गई है। ये ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है state of being in balance, एक बैलेंस में रहना। जैसे आप लोगों ने तराजू देखा होगा, तराजू में क्या होता है कि आप एक बीच पोजीशन से होल्ड करते हैं इसे और दोनों साइड में, दोनों साइड में जो भी वेट रखा होता है उसे बैलेंस करने की कोशिश की जाती है, मतलब कांटा जो होता है वो बीच में ले आया जाता है। That is the same thing again isostasy के साथ में। ये एक इक्वल स्टैंडिंग या इक्वी पॉज भी बोला जाता है। थ्योरी ऑफ Isostasy एक्सप्लेन करती है कि the tendency of the earth crust to attain equilibrium and in the distribution of the material in the earth crust which conform to the observed gravity values. आपको ये जान करके थोड़ा सा सरप्राइज होगा कि जो Isostasy है इसकी खोज geography में नहीं हुई थी, ये एक पेंटिंग से स्टार्ट हुआ था और इस हाइपोथेसिस को फिर geography में भी देखा जाना शुरू हुआ। लेकिन इसकी जो शुरुआत है वो ज्योग्राफिकल नहीं है, ये पूरी तरीके से अलग है। थ्योरी ऑफ Isostasy एक फंडामेंटल कंसेप्ट है जियोलॉजी में, जो कि बेसिकली बायंसी और ग्रेविटी से रिलेटेड होता है। अब ये बायंसी क्या चीज़ होती है? बायंसी का मतलब ये होता है, जैसे मान लेते हैं कि ये हमारा वाटर है, सपोज ये एक वाटर है और हमारे पास कोई एक ऑब्जेक्ट है, कोई एक मटेरियल है और इसे मुझे इस वाटर में छोड़ देना है। अब ये जैसे ही मटेरियल जाएगा, अब यहाँ पर दो पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। एक पॉसिबिलिटी कि ये डूब जाएगा पूरा का पूरा, दूसरी पॉसिबिलिटी ये ऊपर तैरता रहेगा, और तीसरी पॉसिबिलिटी है कि कुछ पोर्शन तक ये डूबा रहेगा और कुछ पोर्शन ये निकला रहेगा। क्वेश्चन ये उठता है कि आखिर में ये जो तीनों कंडीशन है ये क्यों हो रही है? इसका आंसर आपको फिजिक्स में मिलेगा। यहां पर प्रिंसिपल ऑफ आर्किमिडीज काम करती है। आर्किमिडीज का प्रिंसिपल क्या बोलता है? आर्किमिडीज का प्रिंसिपल बोलता है कि जितना भी ये जो वेट है, ये वेट के बराबर जितना भी वाटर, वाटर जितना भी डिस्प्लेस किया जाएगा, सपोज इतना मच ऑफ वाटर डिस्प्लेस किया गया है, तो इसका डिस्प्लेस्ड वाटर और इस वेट के बराबर, मतलब इसका जो वेट है, ऑब्जेक्ट का जो वेट है और जो डिस्प्लेस्ड वाटर का वेट है, वो दोनों के दोनों बराबर होगा। व्हाट डज दिस मीन? इसका आखिर में मतलब क्या है, इसको थोड़ा सा हम लोग फिजिक्स वाइज समझ लेते हैं, क्योंकि अगेन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मान लेते हैं कि this is mass one, this is mass two. ये मास वन का मतलब है जो ब्लॉक का है, ब्लॉक का मान लेते हैं वॉल्यूम वी वन है, डेंसिटी इसकी डी वन है और दिस इज द थिंग, ठीक है, मास हो गई डेंसिटी इंटू वॉल्यूम।
दूसरे साइड में आपका मास ऑफ वाटर होगा, तो मास ऑफ वाटर मान लेते हैं कि वन है, और डी टू, या फिर मान लेते हैं कि एक्चुअली यहाँ पर वाटर नहीं है, यहाँ पर कुछ मर्क्यूरी है या कोई भी लिक्विड है, तो ये डी टू हो जाएगा और डिस्प्लेस्ड वॉल्यूम we to हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर वॉल्यूम के अकॉर्डिंग डेंसिटी का वेरिएशन होगा। जैसे मान लेते हैं कि अगर डेंसिटी ऑफ द मटेरियल ज़्यादा है, सपोज डेंसिटी ऑफ मटेरियल ज़्यादा है, तो ये वॉल्यूम कम होगा। वॉल्यूम कम होगा मतलब कि ये डूब जाने की संभावना रहेगी। तो इस तरीके से हम लोग ये पूरे के पूरे सिस्टम को समझ सकते हैं कि ये क्या सीन हो रहा है। यहाँ पर एक्चुअल में जी और जी भी लगा सकते हैं, हालांकि दोनों कट हो जाएगा, दैट इज डिफरेंट थिंग। तो ये आर्किमिडीज का प्रिंसिपल होता है और इसी आर्किमिडीज के प्रिंसिपल पे हम लोग ये पूरा का पूरा Isostasy के कंसेप्ट को देखेंगे। आगे अगर बात किया जाए तो ग्रेविटी का सीन आता है। ग्रेविटी का कोई खास मतलब नहीं है, ग्रेविटी इज मतलब mg, जो mg फोर्स है वही है ग्रेविटी। और जब भी हम किसी लिक्विड में इस तरीके से इसे डुबोते हैं तो यही आर्किमिडीज प्रिंसिपल काम करता है। जैसे सपोज ये हमारी वो ब्लॉक है जिसे डूबनी थी, अब इसके ऊपर में कौन-कौन से फोर्सेस लग रहे हैं? एक फोर्स लग रहा है जो नीचे mg लगेगा, this is force due to gravity, और दूसरा लगेगा नेट फोर्स। हालांकि इस पे हर जगह से फोर्स लगेगा क्योंकि हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर है, तो हर जगह से ही इस पे फोर्स लगेगा, लेकिन ये सारे फोर्स और ये सारे फोर्स यूनिफॉर्मिटी की वजह से कैंसिल आउट हो जाएंगे और इसका नेट फोर्स केवल और केवल ऊपर के साइड में लगेगा, जिसे हम लोग बोलते हैं buoyant force. This is buoyant force. और ये बाइंड फोर्स इसी आर्किमिडीज के प्रिंसिपल से ही डिराइव किया जा सकता है। अब अगर ये बाइंड फोर्स इस mg के, अ, फोर्स से अगर ये ज़्यादा है बाइंड फोर्स, तो सीधी सी बात है ये जो मटेरियल है या जो ये जो ऑब्जेक्ट है वो ऊपर की ओर चला जाएगा, क्योंकि नेट फोर्स ऊपर की ओर में आ गया है। लेकिन वही अगर मान लेते हैं कि mg ज़्यादा है, वेट ज़्यादा है, तो ये फिर डूब जाएगा। लेकिन अगर दोनों बैलेंस हो रही है एक किसी पॉइंट पे जा करके, तो फिर ये आधा डूबेगा और आधा इसी में टिका रहेगा। तो यहां पर इस पूरे के पूरे फिजिक्स को बताने के पीछे जो कारण है वो यही है कि आपको डेंसिटी और वॉल्यूम ये अच्छे से समझ में आना चाहिए, क्योंकि इसी डेंसिटी और इसी वॉल्यूम का इस पूरे के पूरे Isostasy में खेल चलेगा। तो आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि डेंसिटी इज बेसिकली क्या होती है। डेंसिटी जिसे हम लोग हिंदी में घनत्व भी बोलते हैं, ये होती है मास अपॉन वॉल्यूम। यानी कि अगर आपको मास निकालना होगा तो डेंसिटी से आप वॉल्यूम में मल्टीप्लाई कर लेंगे, यही काम यहां पर किया गया है। यहां तक क्लियर।
The state of gravitational equilibrium between earth का crust and mantle such that crust float at an elevation that depend on its thickness and density. यहां पर यह कहा गया है, ये हमारी मान लेते हैं कि ये मेंटल का सरफेस है और ऊपर में इसके क्रस्ट का सरफेस है। मेंटल हमें पता है कि ये लिक्विड फॉर्मेट में होती है और जो क्रस्ट होती है वो सॉलिड फॉर्मेट में होती है। अब ये कॉन्टिनेंटल भी हो सकता है और ये ओशियानिक भी हो सकता है। ओशियानिक का मतलब वाटर नहीं होता है, फिर से मैं बोल रहा हूं, ओशियानिक का मतलब वाटर नहीं होता है। ये दोनों के दोनों क्रस्टल सरफेस हैं। बस ओशियानिक जो होती है वो प्लेट छोटी होती है क्योंकि इसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है और इस कारण से इक्विलिब्रियम मेंटेन करने के लिए ही केवल और केवल यहां पर वाटर फिल हो जाता है। तो यहां पर आप ये समझ सकते हैं कि जो जार है, जो जार का ये पोर्शन है वो बेसिकली ओशियानिक प्लेट है और उसके अंदर में पानी भरा हुआ है, तो उस पानी का इस प्लेट से कोई भी लेना देना नहीं होता है। क्लियर? यहां पर अगर सिस्टम देखेंगे तो देखिए, अगर ये ऊपर सॉलिड है तो एक तरीके से आप ये बोल सकते हैं कि ऊपर में एक ब्लॉक है और नीचे जो है लिक्विड है। तो क्या इस तरीके की सेम कंडीशन हो गई? यहां पर भी क्या होगा, इसी तरीके का एक ग्रेविटेशनल इक्विलिब्रियम लग रहा होगा जहां पर नीचे mg का वेट लग रहा होगा और ऊपर के साइड में एक बाइंड फोर्स आ रही होगी, उत्प्लावन बल हिंदी में इसे बोलते हैं। अब ये क्रस्ट जो है इस नेट फोर्स के बराबर, जो यहां पर नेट फोर्स आएगी, यानी कि जो भी इसकी बाइंड फोर्स आई है माइनस इसका जो भी ग्रेविटेशनल के कारण से फोर्स आया हुआ है, इस नेट फोर्स के डायरेक्शन के हिसाब से ही ये बॉडी फ्लो कर सकती है, डूब सकती है या फिर ऊपर की ओर तैर सकती है। ये सारा का सारा किस चीज पे डिपेंड करेगा? ये सारा का सारा डिपेंड करेगा उसके वॉल्यूम और उसकी डेंसिटी पे। अब वॉल्यूम में आप, आपको पता है कि वॉल्यूम में एरिया इनटू डेप्थ होती है या फिर इसकी हाइट भी बोल सकते हैं। तो अगर आप एरिया, अगर इसे कांस्टेंट मान लेते हैं और केवल और केवल इसकी डेप्थ को ही वेरिएबल लेकर के चलते हैं, तो आपको एक चीज समझ में आ गई होगी कि इसकी थिकनेस और इसकी डेंसिटी, यही दो ऐसे पैरामीटर रहेंगे जिसके बेसिस पे आपको ये पूरी की पूरी कैलकुलेशन करनी होगी। यहां तक क्लियर हो गया होगा। It is the idea that lighter crust, अब सीधी सी बात है, अगर मान लीजिए डेंसिटी इसकी अगर कम है तो ये फ्लो करेगा किसके ऊपर में, जो डेंस मटेरियल है उसके ऊपर में। क्यों? क्योंकि इसका वेट हल्का है।
हल्का वेट रहेगा, फ्लो कर रहा होगा। इसी वजह से आप ये कह सकते हैं कि जो क्रस्ट है ये ग्रेनाइट का बना हुआ है और इस वजह से हल्का होने की वजह से ये बसाल्ट के ऊपर में तैर रहा है। दिस इज बसाल्ट, और बसाल्ट के ऊपर में ये तैर रहा है। सिमिलरली अगर ओशियानिक प्लेट के बारे में लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगी बसाल्ट, लेकिन बसाल्ट के नीचे फिर आ जाएगी पेरिडोटाइट और ये पेरिडोटाइट के ऊपर में तैर रहा है। तो डेंसिटी वेरिएशन और उसकी थिकनेस और उसका वेरिएबल ये आपको क्लियर हो गया होगा। आगे अगर बढ़ें, अगर इस Isostasy के थोड़ी सी हिस्ट्री की ओर में चलें और अगर देखने की कोशिश करें कि आखिर में ये Isostasy के टर्म जब शुरू शुरू में आया था, आखिर में इसकी क्या अंडरस्टैंडिंग थी, इसका आइडिया किस तरीके से लोगों ने लिया था। तो यहां पर सबसे पहले जो ज्योग्राफर थे उनका नाम था डटन। डटन ने ही Isostasy को सबसे पहले geography में स्टार्ट किया था। The theory of isostasy was developed by gravity surveys in mountain of India. अब देखिए, इसके बारे में, इसकी हिस्ट्री के बारे में आपको जानने की ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये केवल बुक्स तक में ही सीमित रहे तो ज़्यादा अच्छा है। एग्जाम में आपसे इस तरीके के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। डटन का आइडिया केवल आप जान लीजिए। डटन ने यह कहा कि जो upstanding part of the earth must be compensated by lighter rocks from beneath so that जो क्रस्टल रिलीफ है should remain in mechanical stability. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है, यहां पर इन्होंने कहा कि देखिए वेर एवर इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट, यानी कि इक्विलिब्रियम कहां एग्जिस्ट करेगा, मान लेते हैं कि ये हमारी प्लेट है और one second, this is our suppose plate, और इस प्लेट में इस पोजीशन पे इक्विलिब्रियम है, यानी कि इतना जो नीचे का पोर्शन है ये डूबा हुआ है और ऊपर का जो पोर्शन है ये फिर बाहर की ओर है। And this is suppose equilibrium position. Equilibrium position का मतलब है कि जो ऊपर की ओर में जो भी इसकी बाइंड फोर्स लग रही है और नीचे इसका जो वेट है mg, ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर ले रहा है, ये दोनों आपस में बराबर है, ये दोनों इक्वल फोर्सेज हैं। यहां पर इन्होंने ये कहा है कि exist in the earth surface equal mass must underlie equal surface area. In other words, a great continental mass must be formed by lighter material that supposed to constitute the ocean floor. यहां पर कोई ऐसा खास मटेरियल नहीं है, कोई खास बात यहां पर है नहीं। इन्होंने बस ये कहा कि जो भी ऊपर का सरफेस रहेगा उसके जस्ट बिलो उतना ही सरफेस रहेगा। अगर मान लेते हैं कि ये लाइटर है तो लाइटर होने का मतलब हो गया डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, यहां पर हो गया डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। अगर डेंसिटी इनकी कम है तो वॉल्यूम इनका ज्यादा होगा, यानी इसकी जो हाइट है वो रिलेटिवली ज्यादा होगी।
और यहाँ पर डेंसिटी ज़्यादा है तो इसकी वॉल्यूम कम होगी। That means अगर ये हाइट एच है तो ये बिल्कुल जो इसकी स्मॉल एच हाइट है, स्मॉल एच काफ़ी कम होगी as compare to capital H. क्यों? क्योंकि डेंसिटी में ऊपर वाली डेंसिटी जो है वो ग्रेनाइट टाइप की है और नीचे वाली डेंसिटी एक बसाल्ट टाइप की है। तो बसाल्ट हेवियर होता है एज कंपेयर टू जो आपकी ग्रेनाइट है। तो ये पूरा का पूरा सिस्टम डटन ने शुरू शुरू में स्टार्टिंग फेज में स्टार्ट किया था इस अपने आइडिया से। हालांकि इनके बाद एक और हमारे ज्योग्राफर आते हैं जिनका नाम रहता है J A Stears. J A Stears नाम याद रखिएगा, अगेन काफी इंपॉर्टेंट है, geography में इनकी काफी अच्छी कंट्रीब्यूशन है। इन्होंने कहा जहां पर भी इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट करेगा equal mass must underlie equal surface area. इसका मतलब क्या है? यही चीज इन्होंने भी घुमा फिरा करके एक ही बात कही है। इन्होंने कहा देखिए मान लेते हैं कि ये इक्विलिब्रियम प्लेन है, this is equilibrium plane, clear. इसके ऊपर में मान लेते हैं कि ये हमारा एक सरफेस है और एक दूसरा सरफेस है, दोनों के मैं एरिया को ए मान लेता हूं। इसमें मान लेते हैं कि ये हाइट इसकी एच है, इसकी मान लेते हैं हाइट इसकी स्मॉल एच है। यहां पर इसकी डेंसिटी मान लेते हैं स्मॉल डी है, इसकी डेंसिटी मान लेते हैं कैपिटल डी है। यहां पर इन्होंने अपना जो फोर्स लगाया वो लगाया एम जी, यहां पर भी इन्होंने अपना जो फोर्स लगाया वो लगाया एम जी, ठीक है। This is मान लेते हैं कैपिटल एम जी। अगर आप पहले स्मॉल एम जी को कैलकुलेट करेंगे तो आप ये बोलेंगे this is A into H, ये बन गया इसका वॉल्यूम, वॉल्यूम बन गया ना, सी साइड आप लोग दिए हैं, वॉल्यूम इंटू जी इंटू इसकी जो डेंसिटी है, तो A into H into G into D ये बन गया इस वाले एम जी का खेल। सिमिलरली अगर कैपिटल एम जी के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर एरिया दोनों की बराबर मैंने ले रखी है, हाइट इसकी एच हो गई, जी हर जगह बराबर है ऐसा मान के रखा गया, और डेंसिटी की जगह डी हो जाएगा। अगर इस एम जी और इस एम जी को अगर आप इक्वेट करते हैं तो this is small M G, this is capital M G. Small M G की जगह पे आप लिख सकते हैं A into H into G into small D. Similarly capital M G की जगह आप लिख सकते हैं capital A into H into G into D. यहां से आपको कैंसिलेशन के बाद में मिल जाएगा H into D is equals to capital H into D, जो कि हम लोग ऑलरेडी पहले ही प्रूव कर चुके हैं अपने पुराने स्लाइड में। यहां से एक बात आपको समझ में आ गई होगी कि अगर हाइट जिसकी ज्यादा होगी डेंसिटी उसकी रिलेटिवली कम होनी चाहिए। और यही चीज यहां पर कहा भी गया है कि जो इक्वल मास होगा, equal mass will underlie equal area, तो इक्वल एरिया ये बराबर रहेगा। अगर दोनों की डेंसिटी मान लेते हैं सेम है तो ऑब्वियसली दोनों की हाइट भी सेम हो जाएगी, एरिया भी सेम हो जाएगा और सब कुछ सेम हो जाएगा।
तो कुल मिलाकर के इनके कहने का मतलब यही था कि जो एक इक्विलिब्रियम प्लेन रहेगा वहां पर मास बराबर रहेगा दोनों ही मटेरियल का या दोनों ही जो भी ऑब्जेक्ट है उसका। अगेन इसका आगे हम लोग यूज करेंगे, इस वजह से ध्यान में आप लोग रखिएगा। In order to compensate for its greater height, these lighter continental materials must extend downward to some distance under the continent and below the ocean floor level in order that unit area beneath the ocean and continent must remain in equilibrium. Same वही चीज यहां पर भी बोली जा रही है कि यहां पर जो ऊपर की ओर में सरफेस है ऑब्वियसली इसका नीचे भी कुछ पोर्शन जाएगा, ओशन के भीतर भी कुछ पोर्शन जाएगा, और यही जो पोर्शन है अल्टीमेटली एक स्टेबल पोजीशन में ले आएगा। यह Isostasy का देखिए बहुत ही बेसिक कंसेप्ट है और इसी बेसिक कंसेप्ट को, इसी आइडिया को हम लोग आगे यूज करेंगे और एडवांसमेंट की ओर जाएंगे, जो कि अलग-अलग ज्योग्राफर ने अलग-अलग टाइम पे प्रोपाउंड किया हुआ है। Accordingly a level of uniform pressure throughout exist कर जाएगा, यानी कि जो एमजी है वो हर जगह पर बराबर हो जाएगा। अब एमजी में अगर आप एरिया से डिवाइड कर देंगे तो प्रेशर दे देता है, फोर्स पर यूनिट एरिया, और इसी फोर्स पर यूनिट एरिया को बेसिकली ये प्रेशर के रूप में दिखा रहे हैं। तो इसमें कुछ ऐसा नया नहीं है, सेम सेम सी ही चीजें हैं। लेकिन यहां पर इन्होंने एक टर्म कॉइन किया हुआ है जिसको आइसोपेस्टिक लेवल बोलते हैं, या फिर इसे ही आप बोल सकते हैं line of compensation. Line of compensation, ये लाइन ऑफ कंपनसेशन हालांकि आगे जो कंट्रीब्यूटर्स आए हैं जैसे Airy एंड Pratt, उन्होंने दिया हुआ है, लेकिन आप इसे कंपेयर कर सकते हैं आइसोपेस्टिक लेवल को लाइन ऑफ कंपनसेशन से। अगर हम लोग देखें कि आखिर में Isostasy की थ्योरी कितने लोगों ने दी हुई है, तो यहां पर दी गई है सबसे पहले Airy के द्वारा, फिर Pratt हैं, फिर हेफोर्ड एंड बॉवी ने दिया था, Joly ने दिया था, हैकिसहैन ने दिया हुआ है, और फिर अल्टीमेटली आर्थर Holme ने दिया हुआ है। आर्थर Holme अकेले नहीं थे, इनके साथ में इनके Holme ब्रदर्स थे, तो ये दोनों लोगों ने ही दिया हुआ है। वन बाय वन करके अगर डिस्कस करें तो सबसे पहले आती है theory concept of Airy. Airy के बारे में आपको यह ध्यान में रखना है कि यहां पर इन्होंने कहा था कि equal density underlie equal force, यानी कि uniform density with varying depth. ध्यान में आपको यही रखना है कि uniform density with varying depth. अब इसका मतलब क्या है पहले हम लोग समझेंगे, फिर उसके बाद से इसकी थ्योरी को पढ़ेंगे। ठीक, सपोज, हालांकि यहां पर फिगर बना है बट स्टिल मैं एक नया फिगर बना रहा हूं। मान लेते हैं कि ये हमारी प्लेटू है, ये मान लेते हैं, ये मान लेते हैं पठार है, this is पठार या प्लेटू, ये आपकी माउंटेन है जो भी। इसके अलावा मान लेते हैं कि एक छोटा सा प्लेन है, ये मान लेते हैं प्लेन एरिया है और ये एक माउंटेन एरिया है, और यहाँ पर आपकी प्लेटू है।
अब सीधी सी बात है, इसकी हाइट कुछ h1 होगी, इसकी हाइट कुछ h2 होगी और इसकी हाइट कुछ h3 होगी। इसमें आपको कोई डाउट नहीं है कि h2 सबसे बड़ा है, फिर h1 है और फिर h3 आएगा। लेकिन यहां पर यह कहा गया है कि तीनों का मास बराबर होना चाहिए, ये भी मास, ये भी मास और ये भी मास, क्योंकि यहां पर क्या है कि लाइन ऑफ कंपनसेशन है, ये एक लाइन ऑफ कंपनसेशन है। अब बराबर कैसे होगा? बराबर ऐसे होगा कि इस पे यहां ये जो लाइन ऑफ कंपनसेशन एक्चुअल में ये कहीं यहां पर नीचे होगी, जितना ये ऊपर होगा उतना ही ये नीचे आ जाएगा। सिमिलरली ये इतना है तो ये भी नीचे आ जाएगा और फिर ये इतना आ जाएगा। इससे क्या होगा कि सपोज ये मटेरियल यहाँ पे आ गया, से ये मटेरियल यहाँ पे आ गया, ये कुछ अलग मटेरियल है, ये कुछ अलग मटेरियल है और यहाँ पर ये अलग मटेरियल है। अब जितना ये हाइट ऊपर जाएगा, यहाँ पर इन्होंने कहा कि इनकी जो डेंसिटी है वो बराबर है, ये डेंसिटी डी, ये डेंसिटी डी, ये डेंसिटी डी, यानी यहाँ पर जो एम वन जी फोर्स लग रहा है वो कुछ एच वन डी फोर्स लग रहा होगा। सिमिलरली यहाँ पर एच टू डी फोर्स लग रहा होगा, सिमिलरली यहाँ पर एच थ्री डी फोर्स लग रहा होगा। हाइट के हिसाब से आप एक कंपेयर कर सकते हैं कि फोर्स में सबसे ज़्यादा किसका होगा, ऑब्वियसली एच टू इंटू डी का माउंटेन का सबसे ज़्यादा हुआ, फिर आपका एच वन डी यानी कि आपका प्लेटू का ज़्यादा हुआ, फिर उसके बाद से एच थ्री डी यानी कि प्लेन का ज़्यादा होगा। इन्होंने कहा कि देखिए जितना ऊपर जाएगा उतना नीचे जाएगा, यानी कि यहां पर डी भी हो गया, लेकिन इसके नीचे फिर ये बसाल्ट का मटेरियल है और ये बसाल्ट का मटेरियल ये एक्चुअल में इस पॉइंट पर आते आते बराबर कर देगा सब कुछ। यानी कि अगर आप इस लेवल पे बात करेंगे, यानी कि ये जो लाइन ड्रॉ की गई है सबसे नीचे, इस पे अगर ड्रॉ करेंगे तो क्या क्या आ गया। प्लेन के लिए अगर बात करेंगे तो H three D into two हो गया, क्योंकि ऊपर भी है नीचे भी है, प्लस बसाल्ट के लिए आ गया तो एच डैश मान लेते हैं कोई एच डैश है और इनटू डेंसिटी ऑफ बसाल्ट हो जाएगा। तो ऑब्वियसली ये एरिया काफी ज्यादा हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर डेंसिटी ऑफ बसाल्ट के बारे में बात कर रहे हैं। तो ये कुछ मान लेते हैं कि इसकी वैल्यू मान लेते हैं कि 150 आ रही है। फिर उसके बाद से आ जाते हैं हम लोग जरा प्लेटू वाले रीजन पे। प्लेटू में क्या है, एच वन इंटू डी ये हो गया इसका, इंटू टू आप कर सकते हैं, टू इंटू क्योंकि नीचे भी है। और सिमिलरली आपको दिखेगा नीचे थोड़ा सा बसाल्ट का भी पोर्शन है, यानी कि कुछ H double dash into density of basalt. Obvious सी बात है कि ये भी वैल्यू कुछ ज़्यादा ही हो जाएगी क्योंकि डेंसिटी ऑफ बसाल्ट ज़्यादा होता है। इन्होंने कहा कि ये भी वैल्यू 150 ही आनी चाहिए। थर्डली आते हैं एच थ्री डी, डबल कर देंगे आप इसे तो नीचे भी आ जाएगा, और ये एच थ्री डी की वैल्यू जो होती है 150 आ जाती है, और अगर नहीं आएगा तो नीचे कुछ बसाल्ट का भी पोर्शन आ जाएगा।
इस तरीके से इन्होंने कहा कि ये जो तीनों वैल्यू इस लेवल पे, यानी कि ये जो लेवल ऑफ कंपनसेशन है, इस लेवल ऑफ कंपनसेशन पे इन तीनों की वैल्यू बराबर हो जानी चाहिए और वो वैल्यू 150 जैसा कि है। एक चीज यहां से आपको देखने को मिल रही होगी कि जितना ज्यादा हाइट किसी की अगर होगी उतना ही ज्यादा उसकी इंटीरियर मतलब कि मेंटल के अंदर में डेप्थ भी ज्यादा होगी। इन्होंने इस रेशियो को निकाला था और इस रेशियो का जो रेशियो आया वन इस टू नाइन था। यानी कि अगर मान लेते हैं कि हिमालय है, हिमालय की हाइट मान लेते हैं कि 8848 है, तो इसमें जब आप 9 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो it will come nearly 80,000। यानी कि अगर ये 8 किलोमीटर, 8 क्या इनफैक्ट 9 किलोमीटर मान लेते हैं इसको, अगर ये 9 किलोमीटर हाइट अगर इसकी सरफेस से ऊपर है तो 80 किलोमीटर तक ये हाइट इसकी नीचे जाएगी अकॉर्डिंग टू Airy. और इस तरीके से इनका ये जो लाइन ऑफ कंपनसेशन है, इस पॉइंट पर इनकी जो पूरी की पूरी मास है वो बराबर हो जाएगी। सिमिलरली अगर छोटे-छोटे एरियाज को देखें, जो छोटे-छोटे इस तरीके के यहाँ सरफेस बने हुए हैं, अगर उनको देखें तो यहाँ पर इनका जो पॉइंट है वो अलग हो जाएगा। ये हाइट इनकी, सिमिलरली हाइट इनकी अकॉर्डिंगली बसाल्ट यहाँ पे आ जाएगा और इस तरीके से यहाँ पर मास सबकी बराबर हो जाएगी। तो I guess आपको ये पूरी की पूरी सिस्टम समझ में आ गई होगी Airy ने क्या कहा। Airy के पूरे कंसेप्ट को एक सिंगल लाइन में अगर डिफाइन करना हो तो आप ये बोल सकते हैं कि this is uniform density with varying depth, यानी कि इनकी जो डेप्थ है, इनकी जो गहराई है वो बदलती जाएगी, लेकिन इनका जो घनत्व है, इनकी जो डेंसिटी है वो नहीं बदलेगी, वो समान रहेगी, एक बराबर रहेगी। ये सब चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। थोड़ी सी कैलकुलेशन इसलिए दिखाई गई है ताकि आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाए और आपको ये पूरी थ्योरी अच्छे से समझ में आ जाए, प्रैक्टिकल तरीके से समझ में आ जाए। आ जाते हैं अपने थ्योरी पे। इन्होंने कहा कि according to him crust of relatively lighter material. अब देखिए मटेरियल यहां पर लाइट हो चाहे जो डेंस हो, यहां से लाइट का मतलब ये हो जाता है कि जो ये भी माउंटेन, प्लेटू, प्लेन, जितनी भी चीजें इस लाइन के ऊपर में जितनी भी चीजें हैं वो सारा का सारा लाइटर मटेरियल ही है, क्योंकि सबकी डेंसिटी बराबर है। ये क्या है? Uniform density. यहां पर इन्होंने कहा कि जो lighter material is floating in the substratum of the denser material, ये एक डेंसर मटेरियल है और इसके सबस्ट्रैटम में यानी कि इस इंटीरियर में ये टहल रहा है, ये फ्लो कर रहा है। यानी कि यहां पर एक चीज कहा जा सकता है कि जो सियालिक मटेरियल है वो एक तरीके से सीमा मटेरियल पे तैर रहा है। He considered the density of different column, चाहे वो प्लेन हो, चाहे प्लेटू हो, चाहे माउंटेन हो, सबको सेम कहा। हेंस इन्होंने idea of uniform density with varying thickness, जैसा कि ऑलरेडी मैंने बोला, इसको ये प्रोपाउंड किए थे।
Airy के थ्योरी में कुछ प्रॉब्लम्स थी, इनके प्रॉब्लम के बारे में आप अपने आप से समझ सकते हैं। इनका जो रेशियो था वन इज टू नाइन, यानी कि अगर 8848 किलोमीटर ऑफ हिमालय अगर लेते हैं तो ये 80,000 किलोमीटर, 80,000 मीटर सॉरी, यानी कि 80 किलोमीटर तक ये नीचे चला जाएगा। अब यहां पर क्रिटिसाइज ये किया जा सकता है कि 80 किलोमीटर तक अगर नीचे जाएगा तो ये सॉलिड फॉर्मेट में रहेगा, ऐसा कहना थोड़ा सा डाउटफुल है। डाउटफुल इसलिए है क्योंकि ये obviously because of high temperature, अधिक तापमान के कारण से ये मेल्ट कर जाएगा और मेल्ट करने के कारण से इसकी जो प्रॉपर्टी है वो बदल जानी चाहिए। इसके कंसेप्ट को आप एक और तरीके से आप समझ सकते हैं। जैसे मान लेते हैं आपके सविंदर सिंह मटेरियल में भी आपको दिया हुआ है, आपने सपोज एक मर्क्यूरी का सोल्यूशन लिया, मर्क्यूरी का मान लेते हैं कि आपने कोई जार लिया या कोई भी टब लिया, उसमें आपने मर्क्यूरी भर दी और फिर आपने अलग-अलग तरीके की कांटी, कील, यानी कि जो भी आपने पॉइंट्स ले लिए, पिन्स एक तरीके से आप कह सकते हैं, या फिर कील अलग-अलग डेप्थ की ले लिया आपने। तो इसमें से कुछ होंगे जो छोटे होंगे इस तरीके से तैर रहे होंगे, कुछ बड़े होंगे तो इस तरीके से तैर रहे होंगे, बहुत बड़े होंगे इस तरीके से तैर रहे होंगे। तो सबकी अपनी अलग-अलग होगी, अपनी गहराई होगी, अपना सारा मटेरियल होगा। तो ये चीज़ एक एग्जाम्पल दिया गया है सविंदर सिंह में, सेम एग्जाम्पल यही है, इसमें कोई अंतर नहीं है, बस ये है कि आपको कॉन्फिडेंस देने के लिए और for the sake of the completion ही ये एग्जाम्पल भी बता दिया गया। इसकी प्रॉब्लम क्या है आपको समझ में आ गई होगी। यही प्रॉब्लम Pratt के द्वारा भी डिस्कस की गई थी और इन्होंने कहा कि देखिए जो ये आपने 80,000 किलोमीटर 80,000 मीटर के बारे में बात की है, दिस इज इम्प्रैक्टिकल थिंग, ये पॉसिबल नहीं है इंटीरियर ऑफ द अर्थ में। इनसे पूछा गया कि आखिर में तो फिर एक्चुअल में चीज क्या है। इन्होंने कहा कि देखिए डेंसिटी ऑफ द मटेरियल अलग-अलग होते हैं। अब सीधी सी बात है, आयरन की डेंसिटी कभी भी आप निकल के बराबर नहीं बोल सकते हैं, या फिर आयरन की डेंसिटी आप कभी भी दूसरे कॉपर के मटेरियल के बराबर नहीं कह सकते हैं। दोनों की डेंसिटी अलग है और इस डेंसिटी को हम लोग नकार नहीं सकते हैं। सेम इसी तरीके की डेंसिटी हमारे पास सरफेस पे भी पाई जाती है। अलग-अलग मटेरियल अपनी अलग-अलग डेंसिटी शो करते हैं। जो ज़्यादा हाइट पे होता है उसकी डेंसिटी कम होती है, जो डेंसिटी जो लोअर हाइट पे होता है उसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है। इस तरीके से इन्होंने कहा कि जो डेंसिटी है वो वेरी करेगी, जो सरफेस है सरफेस के ऊपर में डेंसिटी वेरी करती है और ये हाइट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, यानी कि जितनी ज़्यादा हाइट होगी उसकी डेंसिटी उतनी ही कम होगी, जैसा कि आर्किमिडीज प्रिंसिपल बोलता है। तो डेंसिटी इनटू वॉल्यूम ये जो है वो कांस्टेंट रहेगा।
अगर डेंसिटी ज़्यादा होगी वॉल्यूम फिर उसका कम हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे एंटीमनी लिखा हुआ है, मान लेते हैं कि ये एक तरीके का माउंटेन है, काफ़ी ज़्यादा इसकी हाइट है, तो इसकी डेंसिटी जो होगी वो सबसे कम होगी, सबसे ज़्यादा ये लाइट होगा। सिमिलरली जिंक के बारे में अगर आप देखेंगे तो ये डेंसिटी इसकी ज़्यादा होगी एंटीमनी से, लेकिन बाकी लोगों से इसकी डेंसिटी कम होगी। सिमिलरली आयरन, और यहाँ पर सबसे ज़्यादा डेंस मटेरियल कौन सा है, ये है लेड। इन्होंने भी सेम कैलकुलेशन किया, सब कुछ किया। इन्होंने कहा कि देखिए ये वो लाइन ऑफ कंपनसेशन है, this is line of compensation, और यहाँ पर सबका या इसका भी वेट 150 आना चाहिए, इनका भी वेट 150 आना चाहिए, इनका भी वेट 150, इनका भी वेट 150, लेकिन गहराई आप देख सकते हैं कि सबकी बराबर है। तो ये बोल सकते हैं कि इस पॉइंट पर भी सबका जो वेट है वो बराबर हो जाना चाहिए, क्योंकि इसके नीचे तो सब बराबर है, इसमें कुछ बताने की ऐसा जरूरत ही नहीं है। इन्होंने कहा कि देखिए डेंसिटी इनटू लेड की मान लेते हैं हाइट एल है, सिमिलरली डेंसिटी इनटू आयरन की हाइट मान लेते हैं आई है, density into antimony, density into zinc, ये सबकी हाइट लिखी गई है और सबका एरिया मान लेते हैं कि वो बराबर है। अब आप इसमें अगर जोड़ना चाहें तो आप बसाल्ट की, जो बसाल्ट की डेंसिटी है इनटू इसका आप ए डेप्थ ले सकते हैं, तो सब में बी ए बी ए जोड़ देंगे तो ये कोई खास इसमें फर्क नहीं आया, सब कैंसिल हो जाएंगे मैथमेटिक्स के हिसाब से, और सबकी हाइट जो है, सबका जो वेट है वो बराबर हो जाएगा at the line of compensation. तो Pratt का जो मेन आइडिया था वो यही था कि डेंसिटी वेरी करती है, हॉरिजॉन्टल नेचर में वेरी करेगी, अलग-अलग मटेरियल के लिए अलग-अलग रहेगी। This was the idea of Pratt. तो Pratt ने अलग-अलग लैंड ब्लॉक के वेरियस हाइट को भी डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स में, मतलब कि डेंसिटी के टर्म में अलग-अलग लिखा, जैसा कि ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस किया और आपको समझ में भी आ गया होगा। तो Pratt और Airy दोनों के कंसेप्ट में बेसिक क्या डिफरेंस है, क्लियर हो गई। इसके बारे में थोड़ी सी अगर और बातें कहें तो देखिए टॉलर लैंडमास जितना ज़्यादा लंबा होगा उतना ही उसकी कम डेंसिटी होगी, और जितना छोटा होगा उसकी डेंसिटी उतनी ही ज़्यादा होगी। अगर कोई हाई कॉलम होगा डेंसिटी विल बी लेसर, और अगर शॉर्ट कॉलम होगा तो डेंसिटी विल बी हायर। वो एक ही चीज़ है, बार बार अलग अलग वर्ड्स में लिखा हुआ है। इन्होंने कहा कि देखिए सारे ब्लॉक जो अलग अलग हाइट के हैं ये एक सर्टेन डेप्थ पे, एक डेप्थ पे जा करके, जैसे कि इस डेप्थ पे आप बोल सकते हैं, ये कंपनसेट कर दिए जाते हैं, मतलब कि इनका जो मास है या फिर वेट है या फिर आप बोल सकते हैं कि फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी है, सब बराबर हो जाता है।
और इसी को Airy ने रूट कहा था। यानी कि अगर आप वापस से Airy की थ्योरी पे अगर आए तो यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं कि जो माउंटेन है इसकी हाइट है और इतनी ही बड़ी इसकी रूट भी है, इतना ही बड़ा इसका जड़ भी है। सिमिलरली प्लेटू अगर लेंगे तो इसकी छोटी जड़ है, तो कहीं ना कहीं इनके पास एक रूट है। तो इनका जो मेन आइडिया था वो था इनके रूट पे, इनके जड़ पे। यहां पर आप Pratt में भी बोल सकते हैं कि देखिए इनके पास भी अपनी एक रूट है, लेकिन वो यूनिफॉर्म रूट है, तो कोई अलग कंसेप्ट नहीं है, मोर और लेस चीजें सेम ही है। और ये बात जो रूट वाली बात है और जो similarity between the Pratt and the Airy है with respect to the root, ये बात बताई गई थी बॉवी साहब के द्वारा। हालांकि बॉवी के कंसेप्ट को अभी हम लोग आगे डिस्कस भी करेंगे, बट फिर भी एक idea for the sake of the completion again ये चीज आप ध्यान में रखिएगा। He accepted the concept of level of compensation. तो ये जो लेवल ऑफ कंपनसेशन की कहानी है या फिर लाइन ऑफ कंपनसेशन की कहानी है, ये आपको क्लैरिटी आ गई होगी। अगर हम लोग Pratt और Airy के थ्योरी में थोड़ा सा अगर डिफरेंस देखें, क्योंकि अगेन ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हालांकि आप इसे समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी एक बार देख लेते हैं क्या चीज़ है। तो इन्होंने कहा था uniform density with of crustal material, लेकिन इन्होंने कहा varying density of crustal material. Airy ने कहा कि जो varying depth up to which root penetrate crustal material reach करेगा, मतलब कि हाई माउंटेन तो हाई रूट तो नीचे ये जाएगा ही जाएगा। इन्होंने कहा ऐसा नहीं है, यहां पर यूनिफॉर्म डेप्थ रहेगी और ये बराबर रहेगा। इन्होंने कहा कि deeper root below the mountain और स्मॉलर बीनीथ द प्लेन. सीधी सी बात है, प्लेन के लिए छोटा ही होगा इनका रूट। यहां पर ऐसा कोई रूट फॉर्मेशन Pratt ने नहीं कहा था, वो बात अलग है कि बॉवी ने इस चीज को कंपेयर किया था, वो अलग चीज है, लेकिन Pratt ने कोई भी एज सच रूट की बात नहीं की थी। लेकिन उन्होंने एक लेवल ऑफ कंपनसेशन की बात कही थी, मतलब जिस पॉइंट के नीचे फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी ये बराबर हो जाएगा। क्लियर? फिगर के माध्यम से भी अगर आप देखेंगे तो आप दोनों में क्लैरिटी देख सकते हैं। यहां पर आप देखेंगे कि डेंसिटी बराबर है लेकिन डेप्थ वेरी कर रहा है, सिमिलरली इसकी रूट वेरी कर रही है। यहां पे अगर आप देखेंगे तो इनकी डेंसिटी वेरी कर रही है डेप्थ के हिसाब से, डेंसिटी वेरी कर रही है, लेकिन इनकी जो डेप्थ है below the line of compensation ये बराबर है। ये आप देख सकते हैं, दिस इज सबस्ट्रेटम, और यहाँ पर ये Pratt की थ्योरी है और ये Airy की थ्योरी है। बेसिक कंसेप्ट है यूनिफॉर्म डेंसिटी, बेसिक कंसेप्ट है वेरिंग डेंसिटी। तो अब Airy और Pratt की थ्योरी के बारे में आपको एक क्रिस्टल क्लैरिटी आ गई होगी। आगे अगर बात करें तो हमारे पास नेक्स्ट थ्योरी आती है हेफोर्ड एंड बॉवी की थ्योरी। ऑलरेडी अभी हम लोगों ने देखा कि बॉवी की थ्योरी Pratt की थ्योरी को Airy के साथ में कंपेयर किया था और बताया था कि इनके पास रूट होती है, और ये बात Pratt ने भी मानी है कहीं ना कहीं। हेफोर्ड एंड बोवी ये बेसिकली Pratt की थ्योरी को बेसिक रेफरेंस लिए थे। Pratt की थ्योरी को इन्होंने माना था, यानी कि इन्होंने भी कहा कि जो डेंसिटी होती है this is actually inversely proportional to height, या फिर इसे आप वॉल्यूम भी बोल सकते हैं, दोनों में कोई अंतर नहीं है, बात एक ही है। यानी कि यहां से आप एक बात बोल सकते हैं कि अगर मान लेते हैं कोई इंटीरियर प्लेन है, इसकी डेंसिटी ज्यादा होगी तो इसका हाइट कम होगा। प्लेटू है, डेंसिटी कम होगा, हाइट ज्यादा होगा। कोस्टल प्लेन है, हाइट कम हो जाएगा। अगर ऑफशोर प्लेन है यानी कि ओशन के पास में, और कम हो जाएगा क्योंकि इसकी डेंसिटी ज्यादा है। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो ये फिगर आपको समझ में आ गया होगा। सेम वही चीज यहां पर भी इन्होंने कही थी। क्या कहा था इन्होंने कि अलग-अलग मटेरियल की अलग-अलग डेंसिटी रहेगी और इस डेंसिटी के हिसाब से इनका सारा का सारा काम जो भी Pratt ने बोला था सेम वही काम इन्होंने भी वही चीज बोल दिया है। तो इनकी जो थ्योरी है वो सिमिलर टू Pratt थ्योरी है, बस यहां पर इन्होंने एक डिफरेंस बोल दिया। इन्होंने कहा है कि ये जो डेप्थ इनकी मिल रही है या फिर बोल दीजिए कि ये जो लाइन ऑफ कंपनसेशन इन्हें मिल रहा है ये 100 किलोमीटर पे मिलेगा, ऐसा एक्सपेक्ट किया था हेफोर्ड एंड बोवी ने। इन्होंने कहा कि यही जो प्लेन ऑफ कंपनसेशन है या फिर लाइन ऑफ कंपनसेशन है ये 100 किलोमीटर डेप्थ पे नियर अबाउट में मिलना चाहिए। और यहीं से इनकी एक थ्योरी में प्रॉब्लम भी सामने आ गई थी। प्रॉब्लम इसलिए सामने आ गई थी कि इन्होंने कहा था कि देखिए 100 किलोमीटर, जैसे इन्होंने इस 100 किलोमीटर को तो ये सोचा कि यार नीचे जो है वो बसाल्ट मिलेगा और हमारा काम हो जाएगा, लेकिन इसी पॉइंट को लेकर के क्रिटिसिज्म हो गई थी और उन्होंने ये कह दिया कि डेंसिटी वेरिएशन जो ये 100 किलोमीटर पे है ये मेल्ट कर जाएगा, ये मेल्टिंग स्टार्ट हो जाएगी। और ये कहा किसने? ये कहा था Joly ने। तो Joly की भी थ्योरी फटाफट देख लेते हैं कि Joly ने क्या कहा। Joly ने देखिए फिगर में देखेंगे आप, यहां पर आपको एक ब्लैक कलर दिखेगा और ये एक तरीके की कोई लैंड फॉर्म है, या फिर आप बोल सकते हैं कि ये ओशियानिक लैंड फॉर्म है। ओशियानिक लैंड फॉर्म ले लेते हैं और यहां पर ये अलग मटेरियल जो आपको देखने को मिल रहा है ये एक यूनिफॉर्म डेंसिटी का जोन है और ये कॉन्टिनेंटल है, दिस इज कॉन्टिनेंटल, कॉन्टिनेंटल और यहां पर लैंडफॉर्म। Joly को आप डेली के साथ में कंफ्यूज मत होइएगा। डेली की थ्योरी में हम लोगों ने बात किया था कि इनका फंडामेंटल ही गड़बड़ था। इन्होंने कहा था कि sial is of higher density than sima, ये अलग चीज़ है, ये माउंटेन बिल्डिंग में हम लोगों ने बात किया था। और डेली की थ्योरी हम लोग बात करेंगे ओशनोग्राफी में। हालांकि यहां पर ये Joly साहब हैं, इन्होंने कहा कि देखिए अलग-अलग डेंसिटी है, यूनिफॉर्म डेंसिटी है। यहां पर इन्होंने ये कहा कि देखिए Airy को फॉलो करते हुए उन्होंने कहा कि जो डेंसिटी होती है वो सेम होती है। इन्होंने कहा कि देखिए माउंटेन पे अगर आप हिमालय पे जा रहे हैं, अगर आप हिमालय के फुट हिल्स में हैं, वहाँ के मटेरियल को उठाइए, मिडिल के मटेरियल को उठाइए और टॉप के मटेरियल को उठाइए, आपको तीनों मटेरियल सेम मिलेंगे, कहीं पर भी डेंसिटी में कोई डिफरेंस नहीं होगा। तो इन्होंने यही कहा कि देखिए Airy की जो थ्योरी थी वो करेक्ट थ्योरी थी और जो डेप्थ है उस पर यूनिफॉर्म डेंसिटी मिलेगी, लेकिन इसके बाद इस सर्टेन हाइट के बाद, मतलब कि सर्टेन डेप्थ के बाद एक नीचे नियर अबाउट टेन माइल का एक जोन आएगा, जोन आएगा जहां पर वेरिंग डेंसिटी होगी और ये वेरिंग डेंसिटी के बाद नीचे जो आप बोल सकते हैं कि जो लाइन ऑफ कंपनसेशन की जो लाइन है या लेवल है, वहां पर सब के सब ये जो एमजी की कहानी है वो बराबर हो जाएगी, हर जगह पर मास ड्यू टू ग्रेविटी या फिर फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी ये बराबर हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर 16 किलोमीटर या फिर 10 माइल तक ये एरिया जो है वो वेरिंग डेंसिटी का रहेगा, जितनी ज़्यादा हाइट रहेगी उतना ही ज़्यादा डेंसिटी का वेरिएशन हमें देखने को मिलेगा। तो Joly ने लाइन ऑफ कंपनसेशन वगैरह के बारे में बात नहीं किया, इन्होंने जो बात किया वो जोन ऑफ कंपनसेशन के बारे में बात किया, यानी कि एक पूरे जोन के बारे में आएगा, जोन एरिया आएगा। क्लियर? फटाफट इनकी थ्योरी को भी देख लेते हैं। Pratt considered land blocks of various height to be different in terms of their density. तो यहाँ पर चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि इन्होंने अलग-अलग डेंसिटी के बारे में बात किया था। जो बाकी डेंसिटी है वो सेम सेम सी है, हालांकि ये I guess okay, he accepted all the blocks of different height get compensated at a certain depth into the substratum. Thus he announced the root of concept of Airy and okay, this has I guess uh, repeated. तो ये अलग चीज़ है। Joly की थ्योरी ऑलरेडी आप लोग समझ गए होंगे, ये Pratt वाली थ्योरी I guess repeat हो गई है, दिस हैज अ प्रॉब्लम। आगे बात करें कॉन्सेप्ट ऑफ हेस्किन हैन के बारे में। हेस्किन हैन की जो थ्योरी है काफ़ी मैच्योर्ड थ्योरी आप इसे बोल सकते हैं, काफ़ी सेफ थ्योरी थी। इन्होंने कहा कि देखिए अभी तक जितनी भी हम लोगों ने बातें कही हैं, जैसे कि ये मान लेते हैं कि कोई एक लैंडफॉर्म है, this is second landform, this is third landform and this is fourth, suppose fourth landform. मान लेते हैं कि ये कोई प्लेन है, ये कोई प्लेटू है, ये कोई माउंटेन है, और सिमिलरली मान लेते हैं कि यहाँ पर कोई एक सिस्टम है, एक हाईलैंड ले लेते हैं, सपोज हाईलैंड। इन्होंने कहा कि देखिए ये जो पॉइंट है Airy के थ्योरी को तो नहीं, लेकिन Airy की थ्योरी और Pratt की थ्योरी को उन्होंने मिक्स कर दिया, मिला लिया। इन्होंने कहा कि देखिए ये जो पॉइंट है जिसे आप लाइन ऑफ कंपनसेशन या लेवल ऑफ कंपनसेशन या जो भी कहना चाहें, इसकी यहाँ पर mg मिलेगी, यहाँ पर भी mg मिलेगा, यहाँ पर mg मिलेगा और यहाँ पर भी इन्हें mg मिलेगा। लेकिन हाइट तो सबकी अलग अलग है। इन्होंने कहा देखिए हाइट अगर अलग अलग है तो कोई दिक्कत नहीं है, इनकी डेंसिटी में वर्टिकल वेरिएशन देखने को मिलेगा। यानी ये अगर D1 है तो यहाँ पर D2, ये D3, ये D4। Similarly यहाँ पर भी इसी तरीके से मिल जाएगा D1, D2, D3, D4। अब ये D1, D2 कुछ भी हो सकता है। मतलब कि यहाँ पर इन्होंने बोला था कि vertical differentiation along with horizontal differentiation, दोनों चीजें, vertical differentiation along with horizontal differentiation. Clear हो गया क्या चीज है? तो ये थी हेस्किन हैन की थ्योरी, जो कि अगेन काफी इंपॉर्टेंट थ्योरी है। इनके बारे में फटाफट देख लेते हैं, आइडिया आपको लग गया है। Let us again repeat. According to him, density of rock varies within the column and between the column, जैसे कि वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल हो गया। Density of rock varies both vertically and horizontally. Clear? Next theory हमारी आती है Holme की थ्योरी। Holme के बारे में आपको पता ही है, इन्होंने कन्वेक्शन करंट के बारे में बताया था। यहां पर जो थ्योरी है थोड़ी सी अलग थ्योरी है। इन्होंने कहा कि देखिए ये जो फिगर है वो गलत आ गया है, दिस इज डिफरेंट। यहां पर इन्होंने कहा कि देखिए जैसे कि हमारे इस हेस्किन हैन ने बोला था, सेम वैसे ही यहां पर Holme ने भी कहा कि देखिए एक पॉइंट के बाद, जैसे कि डेप्थ ऑफ 50 मीटर के बाद मोहोविक डिसकंटिन्यूटी आ जाती है। सिमिलरली हर जगह पे रहेगा। तो दिस इज 50 का एक लाइन, या फिर कह सकते हैं एक 50 की यहाँ पर लाइन ऑफ कंपनसेशन आप इसे बोल सकते हैं। इसके नीचे जो भी वेट आएगा वो नियर अबाउट सेम रहेगा। This will not be exactly same, exactly same नहीं रहेगा, नियर अबाउट रहेगा। जैसे कि 151.2 आप देख सकते हैं, 150.3, 150, 150.75। तो मतलब ये 150 से लेकर के 151.2 तक ये वेरी कर रहा है। क्या चीज? Pressure. This is pressure. Pressure भी आप बोल सकते हैं या फिर फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी भी बोल सकते हैं। बस एरिया से आप डिवाइड कर देंगे और एरिया तो कॉमन है। इन्होंने कहा कि देखिए मैंने जो ये चार ब्लॉक्स लिए हैं, ये चार block basically A B C D. इस ए का मतलब क्या है? इस ए का मतलब है कि ये एक पठार है, प्लेटू है, जिसकी हाइट चार किलोमीटर है। बी का मतलब एक पठार है जिसकी हाइट वन किलोमीटर है। सी प्लेन है जो कि सी लेवल के जस्ट ऊपर में है या फिर सी लेवल पर ही है। और लास्टली ओशियन फ्लोर ही ले लिया गया है, यानी कि इसकी डेंसिटी रिलेटिवली ज़्यादा रहेगी। क्लियर? अब मैं नीचे कुछ इरेज कर रहा हूं क्योंकि यहां पर लॉट्स ऑफ कैलकुलेशन, बहुत सारी कैलकुलेशन यहां पर है, तो यहां पर हम लोग कैलकुलेशन भी करेंगे।
Okay, one second, yes, आप भी अपना कैलकुलेटर निकाल सकते हैं कैलकुलेट करने के लिए, क्योंकि कैलकुलेटर से आपको एक बेटर क्लैरिटी आ जाएगी। So let me open my calculator. यहां पर अगर देखेंगे फर्स्ट वन, पहले वाले की कैलकुलेशन अगर आप करेंगे तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि ये चौवन मीटर की हाइट है, या चौवन किलोमीटर भी ले लेते हैं। एवरेज डेंसिटी इसकी 2.8 है, तो यहाँ पर 2.8 इंटू फिफ्टी फोर कैलकुलेट करिए कितना आएगा, तो 54 into 2.8, it, it is coming near about 151.2, यानी कि ये जो वैल्यू आ रही है दिस इज करेक्ट। और इस तरीके से ये यूनिफॉर्म डेंसिटी यहाँ पर जो है वो 2.8 की एवरेज यूनिफॉर्म डेंसिटी हो जाएगी, किस पर, 4 किलोमीटर हाइट पर, ऐसा Holme ने बोला। आगे अगर बात करेंगे तो 1 किलोमीटर हाइट, इनकी जो हाइट है वो रिलेटिवली कम है, कम है तो डेंसिटी में कुछ ना कुछ वेरिएशन आएगा तभी जाकर के बराबर हो सकती है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो वेरिएशन भी है, यानी कि 36 किलोमीटर तक जो एवरेज डेंसिटी वो 2.8 की है, तो 36 इंटू टू पॉइंट एट प्लस आगे 15 किलोमीटर के लिए ये 3.3 हो जाती है, तो 15 इंटू थ्री पॉइंट थ्री अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो 36 into two point eight it is coming hundred, hundred point eight, और अगर 15 इंटू थ्री पॉइंट थ्री करेंगे वैल्यू आ जाएगी 49.5। इन दोनों को अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी near about, not near about, it is exactly 150.3, जो कि यहाँ पर वैल्यू दी हुई है। क्लियर। नेक्स्ट कैलकुलेशन इन्होंने किया, देखिए कैलकुलेशन अगेन मैं इसलिए कर रहा हूं और आपसे करवा रहा हूं ताकि आपको एक बेटर क्लैरिटी आती जाए। अभी हम लोग इसका सिग्निफिकेंस भी देखेंगे। थर्ड है प्लेन्स नियर सी प्लेन, सीधी सी बात है इसकी डेंसिटी और ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि 30, जैसे कि आपको दिखेगा ये 30 इंटू एवरेज 2.8, तो 2.8 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। दूसरा है 20 इंटू थ्री पॉइंट थ्री, सॉरी उसके पहले है आपका यहाँ पर, ओके दिस इज, uh, करेक्ट, ठीक है, यहाँ पर 20 इंटू थ्री पॉइंट थ्री, ये कैलकुलेट आप कर लीजिए, वैल्यू आपको नियर अबाउट 150 फिर से मिल जाएगी। सिमिलरली यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 5 किलोमीटर तक के लिए 1.03 है, 1 किलोमीटर तक के लिए 2.4 है, 5 किलोमीटर के लिए 2.9 है। फिर उसके बाद से 39 किलोमीटर के लिए 33, 3.3 एक्चुअली है, दिस इज 3.3 नॉट 33। और अगेन आप कैलकुलेट करेंगे तो इसकी वैल्यू आपको 150.75 मिल जाएगी। यानी कि यहाँ से एक चीज़ आपको क्लैरिटी आ गई होगी कि आखिर में जो ये वैल्यूज़ लिखी गई हैं ये वैल्यूज़ करेक्ट वैल्यूज़ हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये ऑलरेडी आप लोगों ने कैलकुलेटर से कैलकुलेट करके निकाल लिया, चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो गई।
एक चीज यहाँ पर आप कॉमन ये कह सकते हैं कि इन्होंने भी जस्ट लाइक हैकिंस हैन की तरीके से Airy और Pratt की थ्योरी को मिक्स करके ही इन्होंने भी कहा, क्योंकि देखिए vertical variation along with horizontal variation है। देखिए हॉरिजॉन्टल वेरिएशन भी और ये एक वर्टिकल वेरिएशन भी हमें मिल रहा है, किसका, डेंसिटी का। इन्होंने कहा कि देखिए जो सियालिक मटेरियल जिसकी डेंसिटी जितनी ज्यादा होगी उतना ही बड़ा उसका रूट भी होगा। दिख रहा है, जैसे कि मान लेते हैं कि प्लेटू है, फिर माउंटेन आ जा रहा है, फिर प्लेन आ रही है, फिर कॉन्टिनेंटल प्लेन आ रही है, फिर सियाल आ रहा है। तो जितना ज़्यादा इसका सियालिक मटेरियल, जितना ज़्यादा हाइट रहेगा उतना ही ज़्यादा उसकी बड़ी रूट भी होगी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जितना बड़ा मटेरियल उतना ज़्यादा रूट, यानी रूट कहने का मतलब है कि उतना ही लेस डेंस मटेरियल रहेगा नीचे तक। वही अगर मान लेते हैं कि आप प्लेन एरिया में आ जाते हैं तो आपको मटेरियल चेंज मिलेगा, यहाँ पर मटेरियल चेंज, यहाँ पर मटेरियल चेंज, और यहाँ पर तो काफ़ी अच्छा खासा मटेरियल चेंज मिल जाएगा। तो ये बात कही गई थी पूरी की पूरी Holme के द्वारा। इन्होंने भी सेम वही Airy और Pratt की थ्योरी को ही एक तरीके से कंबाइंड करके फिर इस पूरी की पूरी थ्योरी को, अपने थ्योरी को इन्होंने भी बताया। तो ये हो गई Holme की थ्योरी, जो कि मोरलेस हैकिंस हैन की थ्योरी के तरीके से ही थी, बस इन्होंने कैलकुलेशन दिखा दी और कुछ भी अंतर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि आखिर में हम लोगों ने जो इतनी पांचों थ्योरीज देखी हैं, Airy, Pratt, Holmes, Hackinson, Joly, कौन सी थ्योरी करेक्ट है, कौन सी थ्योरी रॉन्ग है? तो यहाँ, यहाँ पर यह कहा जाता है कि देखिए कोई भी थ्योरी गलत नहीं है। मोर एक्सेप्टेड थ्योरी हालांकि Airy की मानी जाती है, जितने भी ज्योग्राफर्स हैं वो इनको ज़्यादा फॉलो करते हैं, लेकिन Pratt की थ्योरी, हैकिंसन की थ्योरी और जो Holme की थ्योरी, ये भी गलत नहीं है। बस ये है कि अलग-अलग पॉइंट पे, अलग-अलग रिसर्च पे अलग-अलग थ्योरीज को यूज़ किया जाता है और उनको रेफरेंस पॉइंट रखा जाता है। बट Isostasy आज भी रिसर्च का पॉइंट है, इस पे रिसर्च हो रही है, इस पे अभी भी कोई भी कंक्लूडिंग रिमार्क नहीं दिया गया है। तो there is nothing called wrong and correct in this concept. लेकिन एक और कंसेप्ट आता है जिसे बोलते हैं global isostatic adjustment. Local level पे तो हर चीज ठीक है, हिमालय पे आप जा रहे हैं, यूराल पे आप जा रहे हैं, या फिर आप एटलस पे जा रहे हैं, कहीं पर भी जब वहां पर भी आप जा रहे हैं, लोकल लेवल पे आप देख रहे हैं चीज़ों को, आप कह रहे हैं कि हाँ ठीक है, यहाँ पर रूट होगा चाहे यहाँ पर कुछ और होगा। लेकिन अगर आपको एक ओवरऑल ग्लोबल आइसोस्टैटिक एडजस्टमेंट देखनी है तो फिर क्या सिस्टम है, क्या यहाँ पर चीज़ें बदलेंगी? क्योंकि देखिए प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी आप लोगों ने पढ़ रखी है। प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी में क्या होता है कि चीज़ें शुरू में तो बहुत ग्रेजुअल होती है, लेकिन फिर अचानक से बहुत ही फास्ट होती हैं।
फास्ट कहने का मतलब कोलिजन हो गया, फिर सीधी सी बात है अर्थक्वेक आएगी, वोल्केनो आएगी और फिर अपलिफ्टमेंट स्टार्ट हो जाएगा। तो ये जो चीज़ें होती हैं वो ग्रेजुअल ना होकर के फिर फास्टर मोड में आ जाती हैं if you are comparing with the earlier thing. अगर आप उसे मूवमेंट के हिसाब से कंपेयर करेंगे तब, ऐसा नहीं कि सेकंड में इनकी संख्या बदलेगी, सेकंड वाली बात नहीं है। यहाँ पर जियोलॉजिकल टाइम स्केल चलती है, वो जियोलॉजिकल टाइम स्केल हमारे घड़ी वाले टाइम स्केल से बिल्कुल अलग होती है। यहाँ पर यह कहा गया कि देखिए जो भी ग्लोबल आइसोस्टैटिक एडजस्टमेंट कैसे होगी, प्लेट टेक्टोनिक हुआ, सडन चेंज हुआ, सडन चेंज के कारण से क्या होती है कि जो आसपास का मटेरियल होता है, जैसे मान लेते हैं कोई फ्लैंक अगर नीचे गया, सबस्ट्रेटम में गया, पिघलेगा। पिघलने के कारण जो भी मटेरियल ऊपर उठा हुआ है अगर वो इरोड होकर के नीचे गिर रहा है, माउंटेन अगर डेन्यूड कर रहा है, तो यहाँ पर जो मेंटल मटेरियल है वो फ्लो करके इस रूट को फिल करने पर चला जाएगा। यानी कि नीचे हमें एक करंट मिल जाएगी जो कि बेसिकली रूट को फिल करने की ओर में चला जाएगा, और यही पूरी की पूरी ग्लोबल आइसोस्टैटिक एडजस्टमेंट थ्योरी बोलती है। यहां पर यह क्वाइट एपरेंट है कि यहां पर कोई भी कंप्लीट आइसोस्टैटिक बैलेंस पूरे ग्लोब पर नहीं पाया जाता है, क्योंकि earth is unstable. Endogenetic force ये ऑफन डिस्टर्ब करते हैं क्रस्टल बैलेंस को, जैसे वोल्केनिक इरप्शन हो गई, अर्थक्वेक हो गया, सुनामी हो गई। तो ये कुछ ऐसे एंडोजेनेटिक फोर्सेज होते हैं जिसके कारण से लगातार हमें चेंजेस देखने को मिलते रहते हैं। इसके लिए हमें एक एडजस्टमेंट की ज़रूरत होती है और इसे ही हम लोग ग्लोबल एडजस्टमेंट या ग्लोबल आइसोस्टैटिक एडजस्टमेंट बोलते हैं। जो एंडोजेनेटिक फोर्सेज होती है और उनके जो टेक्टोनिक इफेक्ट होते हैं, यही रीजन होते हैं। These are the actually the causes for imbalance on the surface, क्योंकि एक्सटर्नल में इतना ज़्यादा कह लीजिए कि फोर्स नहीं होता है, मैग्नीट्यूड नहीं होता है कि ये लार्ज स्केल पे कोई भी काम कर सकें। जो एक्सोजेनिक फोर्सेस होते हैं ये ट्राई करते हैं छोटे मोटे डिफरेंसेस को ले आने में, इसके अलावा कोई और काम नहीं कर सकते हैं। ये केवल और केवल पीलिंग का काम कर सकते हैं या फिर खरोचने का काम कर सकते हैं या फिर इसे ट्रांसपोर्ट करके दूसरी जगह पर लेते आते हैं, लेकिन ये बहुत ही स्मॉल स्केल पे होता है, इसमें ज़्यादा लंबा एरिया, बड़े एरिया पर नहीं होता है। In this process, isostatic balance is maintained by the underneath flowage of material. और यही जो सिस्टम हम लोगों ने डिस्कस किया, नीचे से मटेरियल निकल करके उधर फिल करने चला जाता है। तो ये थी पूरी Isostasy की थ्योरी। आपको ये पूरी थ्योरी समझ में आ गई होगी। काफ़ी डिटेल में मैथमेटिकल तरीके से, टेक्निकल तरीके से हम लोगों ने इस पूरी थ्योरी को देखा। अगर आपको कोई क्वेश्चन होता है तो फिर आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा क्वेश्चन फॉर द प्रैक्टिस भी आप देख सकते हैं। पा-, पास्ट ईयर के क्वेश्चंस हैं, जैसे present a critical analysis of the theory of isostasy. Second question, define the concept of isostasy and discuss the postulations of Airy and Pratt. Explain the concept of isostasy as postulated by Airy and Pratt. And lastly आप बता सकते हैं कि Airy और Pratt में क्या डिफरेंस है। These are the questions. आप इन क्वेश्चंस को 300 वर्ड में लिख करके recognitionias@gmail.com पर भेज सकते हैं।
इसके अलावा आप Telegram चैनल और Facebook पेज को भी लाइक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक दी गई है। अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप इन चैनल्स का यूज़ करके अपने डाउट को पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and thank you so much.